पहला सवाल आपसे है, सरकार की ये योजना सेना में युवाओं की भागीदारी के लिए क्रांतिकारी साबित होगी या फिर आपको लगता है कि मिलिट्री बजट में कटौती करके एक नई चुनौती यहां पर सरकार के सामने बहुत जल्द आने वाली है? इसको लेकर क्या है सोचना आपका? कि वो तस्वीरें भी हमारे दर्शकों को दिखाई जाएं। इसको लेकर देश के कई राज्यों में विरोध प्रदर्शन हो रहा है। युवाओं के मन में भविष्य को लेकर बहुत भर्ती रुकी हुई है। इन युवाओं का कहना है आधी परीक्षा पहले ही हो गई है, आधी परीक्षा बाकी है, दो से ढाई साल का वक्त गुजर चुका है। इसको लेकर ये लोग बहुत सारे सवाल खड़े कर रहे हैं कि उसको लेकर सरकार आगे क्यों नहीं बढ़ती है। अगर देश की बड़ी आबादी के मन में कुछ सवाल हैं तो उसका जवाब सरकार को या सरकार से जुड़े हुए प्रतिनिधियों को देना ही चाहिए। लेकिन इसी से जुड़ा हुआ मेरा अगला सवाल, केंद्र सरकार की तरफ से 10 दिसंबर 2021 को लोकसभा में एक जवाब में बताया गया कि भारतीय सेना में सवा लाख पद खाली हैं, इसको क्यों नहीं भरा जा रहा है? क्या चुनौती सामने आ रही है जिसको लेकर अभी तक ये तमाम पद रिक्त हैं और इसी को लेकर जगह-जगह जो युवा हैं वो सवाल खड़े कर रहे हैं? रिटायर होते हैं उनकी जगह पर इस तरह की भर्ती हो रही है और सरकार की ओर से बड़ा ऐलान किया गया है। लेकिन चूंकि आपने भी इस बारे में जिक्र किया, बहुत सारे आर्मी ऑफिसर इसको लेकर सहज नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन आप इसकी खासियत बता रहे हैं। अगर ये आखिरी सवाल मेरा आपके सामने, तीन बड़ी बातें इस योजना को लेकर अगर आपको समझाना पड़े, खासतौर से उन युवाओं को जो इस वक्त विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, तो आप इसकी बेहतरी किस तरह से बताएंगे उन्हें?